बच्चों FAQ सीरीज में आज हम डिस्कस करेंगे Straight Line के क्वेश्चंस। बच्चों JEE Main में यूजुअली Straight Line से एक क्वेश्चन आता है। कई बार ऐसा भी देखा गया है कि Straight Line से डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, बट इनडायरेक्टली इसको सर्कल या कोनिक के साथ उन्होंने क्या किया है, क्लब किया है। अगर इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करें तो बच्चों 2020 से 2024 के जो JEE Main के पेपर आए उनको एनालिसिस करने से ये पता चलता है कि सबसे ज्यादा क्वेश्चंस उन्होंने एरिया ऑफ ट्राइंगल या special points in a triangle या equation of line in various forms के पूछे हैं। तो अब बच्चों यहां पर अपन कुछ क्वेश्चन यहां पर डिस्कस करेंगे जो फ्रीक्वेंटली पूछे गए 2020 से 2024 तक। तो पहला क्वेश्चन जो बच्चों है वो है special points in a triangle का, और ये क्वेश्चन ऑलमोस्ट हर साल JEE Main में हमें मिल जाएगा। और उन्होंने इस क्वेश्चन में बच्चों डायरेक्ट ऐसे लाइन का इक्वेशन देके नहीं पूछा कोई सेंट्रोइड, सरकम सेंटर या ortho centre. Most of the question कैसे मिलेंगे कि लाइन की इक्वेशन में वो पैरामीटर का इन्वॉल्वमेंट कराते हैं। तो देखो बच्चों इसको कैसे हमें करना है। ये है हमारा triangle A B C. A B का जो इक्वेशन है वो है two x plus y equal to zero, और जो ए सी है वो हमें दे रखा है x minus y equal to three, और जो बी सी का इक्वेशन है वो है x plus p y is equal to fifteen a. ना बच्चों ऑर्थो सेंटर क्या दे रखा है, टू कॉमा ए। तो ऑर्थो सेंटर क्या होता है हमारे पास, point of intersection of altitude. तो दो एल्टीट्यूड यहां पर मैंने ड्रॉ कर दिए हैं, so this is H two comma A. ना बच्चों हमें करना क्या है, हमें ऐसा नहीं है कि एल्टीट्यूड की इक्वेशन लिखेंगे और फिर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालें और फिर वो वैल्यूज यहां पर टू और ए से क्या करें, कंपेयर। रेदर देन अपन यहां क्या करने वाले हैं कि अगर हम देखें बीसी लाइन का जो स्लोप है वो माइनस वन अपॉन पी है, तो ये जो ए एच है इसका स्लोप कितना आएगा, पी। तो P is equal to slope of A H, और ए को अपन आसानी से निकाल सकते हैं, that is point of intersection of these lines. तो वो कितना आ रहा है, बाई का माइनस टू एक्स यहां पर रखेंगे तो वन एक्स का वैल्यू और बाई का आ जाएगा माइनस टू। तो बच्चों ए एच लाइन का जो स्लोप है वो हमें मिलेगा A plus two. Now A H line का स्लोप है और अपन ने एक इक्वेशन यहां फ्रेम कर दिया ए और पी में। दूसरा अपन कैसे फ्रेम कर रहे हैं बच्चों, ये जो स्लोप लाइन है बी एच, इसका भी स्लोप अपन लिख सकते हैं, ये कितना आएगा माइनस वन, और बी का कोऑर्डिनेट अपन निकाल सकते हैं, बाई का value again minus two x यहां पर पुट करेंगे, so fifteen a upon one minus two p, और जो बाई आएगा that is minus two times of this minus thirty a upon one minus two p. Now B H line का जो स्लोप है वो हमारे पास कितना है minus one, and that can be written as A minus fifteen A upon one minus two P divided by two plus thirty A divided by one minus two P. अब बच्चों टू इक्वेशन टू अननोन हो गए, यहां से अपन सॉल्व करेंगे तो हमें यहां पर एक रिलेशन आ जाएगा A square minus four A plus three equal to zero. तो ए के हमारे पास दो वैल्यू मिलेंगे वन और थ्री, और हमें एक और यहां दे रखा है ये A goes from minus half to two, so A equal to one, ये यहां पर हमें एक्सेप्ट कर लेना है। तो ए अगर वन है तो बच्चों पी का आंसर आ जाएगा अपने पास थ्री। अगला जो क्वेश्चन है बच्चों वो हमने लिया है एरिया ऑफ ट्रायंगल का। अगेन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं है एरिया ऑफ ट्रायंगल का। तो देखो इसमें क्या करेंगे अपन, दो लाइन हमें दे रखी है L1 and L2, और हमें क्या दे रखा है कि एक और लाइन है L3 which passes through this point intersect L2 and L1। L2 को इंटरसेक्ट किया A पर और L1 को इंटरसेक्ट किया B पर, एंड P जो पॉइंट है वो इसी पर है टू कॉमा थ्री, जो AB को वन इस टू थ्री, तो ये B है तो ये मिलेगा हमें थ्री इस टू वन, और ये पॉइंट हो गया हमारा C, और हमें एरिया ऑफ द ट्रायंगल यहां पर निकालना है। तो बच्चों देखो इसमें क्या थॉट आएगा अपने पास, हमें इन तीनों के क्या चाहिए कोऑर्डिनेट। अगर इन तीनों के कोऑर्डिनेट सिंपल दे दें तो एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना बहुत ही आसान है। हालांकि ऐसे भी क्वेश्चन पूछे हैं JEE Main ने। तो देखो इसमें अपन क्या करेंगे, सबसे पहले C का कोऑर्डिनेट अपन निकाल सकते हैं आसानी से इन दोनों को सॉल्व करके। तो वो मैं डायरेक्ट यहां पर लिख रहा हूं, ये आएगा minus fifteen upon thirteen, thirty two upon thirteen. अब रही बात हमें B या A किसी एक का पॉइंट मिल जाए, तो देखो B को अपन कैसे लिख सकते हैं, अगर ये मैंने मान लिया t, x अगर t माना तो y आएगा अपने पास ten minus two t upon five. Similarly बच्चों a को लिख सकते हैं, अगर ये x कोऑर्डिनेट q मान लिया तो अपने पास y कोऑर्डिनेट जो आएगा वो आएगा twelve plus four q upon three, ये अपना y कोऑर्डिनेट आएगा। अब बच्चों इसमें सेक्शन फॉर्मूला यूज करोगे तो जो t है ये तुम्हारे पास आ जाएगा 95 अपॉन थर्टीन, ये हमारा वैल्यू आएगा। तो b का जो कोऑर्डिनेट है इसको मैं अब डायरेक्ट लिख रहा हूं, ये मिल जाएगा 95 अपॉन थर्टीन माइनस ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। तो अब इसका एरिया अपन बच्चों आसानी से निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ए को निकालने की जरूरत है। अपन क्या करेंगे, पी बी सी इसका एरिया निकाल लेंगे, क्योंकि ये एरिया भी किस रेशियो में डिवाइड करेगा इसे थ्री इस टू वन, जितना बेस डिवाइड हो रहा है। तो थ्री फोर्थ of area of triangle, जिसको हमने डेल्टा लिखा है, तो इसको लिख दिया मैंने वन बाई टू और डिटर्मिनेंट में ये तीनों पॉइंट आ जाएंगे, that is 95 upon thirteen minus twelve upon thirteen one, फिर अपन लिखेंगे टू थ्री वन और फिर सी का point that is minus fifteen upon thirteen thirty two upon thirteen one, और ये मॉड्यूलस, क्योंकि एरिया हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव। तो बच्चों इसको सॉल्व करोगे तो यहां से तुम्हें डेल्टा मिल जाएगा 132 अपॉन थर्टीन स्क्वायर यूनिट्स। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बच्चों क्वेश्चन है ये एरिया ऑफ ट्रायंगल का, और JEE Main इसी अंदाज में पूछता है, थोड़े कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स इनमें पूछता है रेदर देन डायरेक्ट, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन तो बहुत ही आसान हो जाएगा वो। अगला जो क्वेश्चन है बच्चों वो लाइन का इक्वेशन है पैरेललोग्राम, और ये भी JEE Main में आ, कई बार पूछे जाते हैं कि पैरेललोग्राम लेते हैं वो, कई बार ट्रेपेजियम ले लेते हैं, कई बार आइसोसेलेस ट्रायंगल लिया जाता है या इक्विलेटरल ट्रायंगल, उसमें वो कुछ पैरामीटर दे देंगे एक पॉइंट या दो लाइन के इक्वेशन, और दूसरे पैरामीटर वो वहां पर पूछते हैं। तो सबसे पहले बच्चों इसका डायग्राम बनाना है, और बच्चों को ये देखा जाता है यूजुअली कि इस टाइप के क्वेश्चन समझने में थोड़ी डिफिकल्टी आती है, तो पहले उनको थोड़ा स्टेप बाय स्टेप पढ़ना है और उसको डायग्राम का रूप हमें देते जाना है। तो देखें पैरेललोग्राम के दो साइड का हमें इक्वेशन दे रखा है, तो बच्चों ये पैरेललोग्राम है और ये दो साइड अपन ने मान ली, that is two x minus three y plus twenty three equal to zero, और एक साइड अपने पास कितना है five x plus four y is equal to twenty three. तो अगर बच्चों इन दोनों को सॉल्व करोगे तो ये वाला जो पॉइंट है ये आएगा आपका one comma minus seven, sorry minus one comma seven आएगा, माइनस वन कॉमा सेवन। नाउ अब हमने ये पॉइंट देखो क्यों निकाला है, क्योंकि हमें एक डायगोनल का इक्वेशन दे रखा है three x plus seven y equal to twenty three, तो हमें ये पता करना है कि वो ये डायगोनल है या फिर ये वाला डायगोनल है। तो उसको कैसे पता करेंगे, इसको रख के देखेंगे, तो ये पॉइंट इसमें लाई नहीं कर रहा, तो यानी कि हमें ये वाला डायगोनल यहां पर गिवन है, and that is A B C D. अब हमने यहां पर क्या कर दिया, इसका नामकरण। अब देखो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, बी डी डायगोनल हमें निकालना है और फिर ए का डिस्टेंस पूछा है बी डी डायगोनल से। तो बच्चों देखो उसके लिए क्या करें, ये हमें पता है तो अपन ए का कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं इस लाइन को और डायगोनल को सॉल्व करके। तो इसको भी मैं डायरेक्ट यहां पर लिख रहा हूं, ये हमें आ जाएगा माइनस फोर कॉमा फाइव, और सिमिलरली सी को निकालोगे तो थ्री कॉमा टू।
अब देखो B हमें निकालना है, तो यहां पर अपन पैरेललोग्राम का एक प्रॉपर्टी यूज करेंगे कि डायगोनल्स क्या करते हैं उसमें बाइसेक्ट। तो डायगोनल अगर बाइसेक्ट करेंगे 3 माइनस फोर माइनस वन तो ये जीरो आ जाएगा क्योंकि दोनों का सम मैच करना चाहिए। सिमिलरली बाई कोऑर्डिनेट भी इसका क्या आएगा, जीरो। तो BD डायगोनल का इक्वेशन बच्चों जो लिखे हैं वो हमें मिल रहा है seven x plus y is equal to zero. ये BD डायगोनल का इक्वेशन आ गया। तो अब ए का अगर अपन डिस्टेंस निकालें तो जो डिस्टेंस हमें चाहिए तो वो कितना आ जाएगा बच्चा, पॉइंट को कोऑर्डिनेट इसमें लाइन की इक्वेशन में पुट करेंगे, that is minus twenty eight plus five और डिवाइडेड बाई रूट फिफ्टी। तो इसलिए हमें ये आंसर यहां पर आ जाएगा क्योंकि हमसे फिफ्टी डी स्क्वायर यहां पर पूछा है। एक और चीज बच्चों यहां बताना चाहता हूं मैं कि जो पॉइंट का लाइन से डिस्टेंस है, इसके भी JEE Main में कई क्वेश्चन मिलेंगे। कई बार पॉइंट का वो ऐसे पूछते हैं एक लाइन से डिस्टेंस बताइए अलोंग अनदर लाइन, 2024 में भी उसका एक क्वेश्चन था। तो ये फॉर्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट है JEE Main के पॉइंट ऑफ व्यू से। बच्चों अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों ये जो क्वेश्चन है रिफ्लेक्शन का यूज करके पूछा है Straight Line में, JEE Main में कई बार आया है और बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है ये Straight Line के अंदर। हमें बस इसको पढ़ के इसका डायग्राम सही से बनाना है और फिर जो भी इसमें पूछा जाएगा उसको अपन निकालेंगे। तो देखो हमें क्या दे रखा है, a ray of light passing through the point P two comma three reflects on the x axis. तो ये हमारा P पॉइंट हो गया टू कॉमा थ्री और ये वाला जो पॉइंट है A, और ये जो मिरर का जो काम कर रहा है यहाँ पे वो है हमारा x axis. Now the reflected ray passes through the point Q five comma four, ये हमारी हो गई रिफ्लेक्टेड रे। अब क्या दे रखा है इसमें हमें, R be the point that divides line segment A Q internally in two is to one ratio. तो ये आर पॉइंट है और ये टू इज टू वन। ये बच्चों रेशियो हमेशा ध्यान से लिखना है, ए क्यू है तो two is to one. Now coordinate of the foot of perpendicular M from R on the bisector of the angle PAQ। तो PAQ ये वाला एंगल बनेगा। अब इसका बाइसेक्टर, तो बच्चों एक बाइसेक्टर तो ये हो गया एक्सटर्नल, तो PAQ का बात कर रहा है तो वो तुमसे इसका इंटरनल एंगल बाइसेक्टर की बात कर रहा है अगर नहीं मेंशन है तो। तो आर से हमें क्या ड्रॉप करना है यहां पर, फुट ऑफ परपेंडिकुलर, तो ये वाला जो पॉइंट है ये क्या आ जाएगा हमारा M, और इसी के कोऑर्डिनेट हमें निकालने हैं। तो बच्चों देखो क्या करेंगे, रिफ्लेक्शन वाले क्वेश्चन को सबसे आसान तरीका जो है करने का इमेज के कॉन्सेप्ट से है कि अगर मैं कहूं ये P पॉइंट है तो इसका x एक्सिस के अबाउट जो इमेज होगा वो किस पे लाई करेगा, AQ पर। तो P का जो इमेज आएगा वो यहां पर आएगा टू कॉमा माइनस थ्री।
तो अब बच्चों अपन ए क्यू लाइन का क्या लिख सकते हैं, इक्वेशन आ जाएगी ए क्यू लाइन का, और उसमें y का वैल्यू अगर अपन जीरो पुट करें तो हमें मिल जाएगा x का कोऑर्डिनेट। तो देखो पी क्यू लाइन का इक्वेशन है वो आ जाएगा अपने पास y प्लस थ्री और जो स्लोप है four minus of minus three divided by five minus two into x minus two. अब बच्चों इसमें y का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो a का कोऑर्डिनेट आएगा that is nine upon seven plus two, तो nine upon seven plus two comma zero. तो अगर इसको सॉल्व करोगे तो ये मिल रहा है हमें twenty three upon seven comma zero. तो बच्चों अब हमारा r का भी पॉइंट आ जाएगा। अब देखो m निकालना है तो m का जो x कोऑर्डिनेट तो यही रहेगा ट्वेंटी थ्री अपॉन सेवन, क्योंकि ये x एक्सिस है, so this line is parallel to y axis. Now r और m का y कोऑर्डिनेट क्या होगा, सेम। तो r का जो y coordinate two into four eight plus zero, तो एट अपॉन थ्री, तो ये m का हमारे पास पॉइंट आ गया। तो अब इसका बच्चों आंसर निकाल सकते हो आप, seven alpha plus three beta, तो हमें थर्टी वन यहाँ पर आ जाएगा। बच्चों अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों इस क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, तीन लाइन के इक्वेशन दे रखे हैं और हमें ये बताना है ये कब ट्राइंगल नहीं बनाएंगे। ये क्वेश्चन बच्चों एडवांस में पूछा जा चुका है, मैच द फॉलम के रूप में आया था। JEE Main में 2024 में भी इसका क्वेश्चन मिलेगा एग्जैक्ट इसी फॉर्मेट के अंदर। तो अब अगर क्वेश्चन की बात करें इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो अगर तीन लाइन की इक्वेशन गिवन है और वो ट्राइंगल नहीं बना रहे तो हमारे पास क्या-क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो या तो तीनों लाइन कॉन्क्यूरेंट हो जाएं, या फिर तीनों लाइन क्या हो जाएं पैरेलल, या फिर कोई दो लाइन पैरेलल हो जाएं। तो बच्चों इस क्वेश्चन में सबसे पहले अपन क्या करेंगे, कॉन्क्यूरेंसी की कंडीशन लगा देते हैं। तो वो क्या होगा, डिटर्मिनेंट का जो वैल्यू बनता है कोफिशिएंट्स का यूज करके उसको अपन क्या करेंगे जीरो, सिक्स थ्री वन, यहां आएगा alpha two minus two and this is equal to zero. तो यहां से जो अल्फा आएगा बच्चों वो मिलेगा तुम्हें एट अपॉन टेन। अब बच्चों क्या करना है, देखो ये दोनों लाइन तो पैरेलल नहीं है, तो अपन इसका और इसका स्लोप क्या करेंगे इक्वल। तो इस लाइन का स्लोप है टू और इस लाइन का स्लोप है माइनस अल्फा अपॉन टू, तो यहां से अल्फा का वैल्यू आएगा माइनस फोर। सिमिलरली इन दोनों के स्लोप इक्वल करोगे, so minus two is equal to minus alpha upon two, तो अल्फा का वैल्यू कितना आ गया बच्चों फोर। तो अब हमसे क्या पूछा है, sum of all square of real values of alpha. तो बच्चों वो जब इसका आंसर निकालोगे इसका पूरा यूज करके तो वो थर्टी टू यहां पर तुम्हें मिल जाएगा। Thank you.